नमस्कार दोस्तों, welcome to Sarkar Study Waves Education. चलिए इस क्लास से हम स्टार्ट करने वाले हैं English typing tutorial. देखिए, इसके पहले मैंने आपको हिंदी typing tutorial जो कि रेमिंगटन गैल और मंगल फॉन्ट यानी कि यूनिकोड के हिसाब से आपका कंप्लीट जो कोर्स है वो करा दिया हूँ। यानी कि लगभग उसमें जो है एक घंटे में आप जो है कंप्लीट हिंदी typing सीख जाओगे। अब बात आती है किसकी, English typing की। ज़्यादातर लोगों को English typing आती है, पर मेरा उद्देश्य है कि जिन लोगों को नहीं आती है, यानी कि जो हाथ जमाने में थोड़ा सा कन्फ्यूज़न रहता है कि कहाँ से हाथ जमाए कीबोर्ड में या फिर कौन सी की में कौन सी उंगली हम रखें, इन चीज़ों से थोड़ी सी दिक्कत होती है, तो मैं उनके लिए यहाँ पे जो है ये English typing tutorial लेकर आया हूँ। तो यहाँ पे देखिए, जब हम शुरू करेंगे तो यहाँ पे डे वन यानी कि इंग्लिश सीखने का हमारा कौन सा दिन है अभी, डे डे वन। और जब भी हम डे वन की प्रैक्टिस मैं आपको बताऊंगा और किस प्रकार आपको करना है वो भी बताऊंगा। तो डे वन की प्रैक्टिस आपको कब तक करना है, जब तक कि आपकी संतुष्टि ना हो जाए, यानी कि आपके उंगली जो है आपकी फ्रेंडली ना हो जाए की से, तब तक आपको डे वन की प्रैक्टिस करना है और उसके बाद डे टू में जाना है। ऐसे ही आपको लगातार एक एक करके लगभग आठ डे में जो है आप English typing सीख जाओगे। अब बात आती है किसकी, हिंदी की। तो हिंदी में हमको लगा था डबल समय, तो उसकी दिक्कत नहीं है, वो हमने अभी सीख चुके हैं। चलिए हम अभी यहाँ पर सीखना शुरू करते हैं डे वन की। और डे वन को सीखने से पहले मैं आपको कुछ बेसिक चीज़ें बताऊंगा कीबोर्ड में। तो चलिए सबसे पहले जो है आप कीबोर्ड पर ध्यान दीजिए। देखिए कीबोर्ड पर ध्यान दीजिए, कीबोर्ड आपको दिखाई दे रहा है। कीबोर्ड में देखिए अल्फ़ाबेट की होती है, देखिए ए बी सी डी। अब English typing सीखना थोड़ा सा सरल होता है हिंदी typing के मुकाबले। तो देखिए यहाँ पे आपको दिख रही होगी होम रो, ये वाली जो दिख रही है बीच वाली row home row, A A S D F वाली जो रो है उसको बोलते हैं होम रो, ऊपर वाली को बोलते हैं अपर रो, नीचे वाली को बोलते हैं बॉटम रो, और एक रो होती है आपकी कौन सी, नंबर रो। तो सिंपल सी बात है, आपको यहाँ पे जो चीज़ें देखने को मिलेगी वो मिलेगी चार रो, और चारों रो को हम जो है एक एक करके यहाँ पर समझेंगे। तो सबसे पहले दिन की अगर बात करें, जब हम English typing सीखना चालू करते हैं तो जो होम रो है, होम रो में आपको दिख रहा है ए एस डी एफ, मतलब आपको जो लेफ्ट हैंड है, लेफ्ट हैंड आपको दिखाई दे रहा है, लेफ्ट हैंड आपको जमाना है ए एस डी एफ में। उसके बाद जो राइट हैंड है, राइट हैंड आपको जमाना है कहाँ, देखिए जे के एल और सेमी कॉलन। तो यहाँ आपको इस प्रकार से आपको कीबोर्ड पर विशेष ध्यान देना है। इस प्रकार आप प्रेस मतलब जमा कर रखोगे, मतलब प्रेस नहीं करना है। अब प्रेस करने की जब बात आती है तो कैसे प्रेस करोगे, देखिए पहली उंगली एक, फिर दूसरी उंगली ये वाली दूसरी, फिर तीसरी, फिर चौथी, मतलब ये चारों उंगली को कैसे प्रेस करना, एक दो तीन चार, प्रेस कर करके आपको उठाना है। ठीक है, आप ऐसे रख लीजिए और देखिए प्रेस करके कैसे उठाना है, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, इस प्रकार से आपको देखिए थोड़ा सा शुरू में अगर आप typing करते हो, शुरुआत करते हो तो थोड़ी सी दिक्कत होगी, बाकी इसमें ज़्यादा दिक्कत नहीं होने वाली है। ठीक है, इस प्रकार आप ऐसे typing करते रहिए। ये देखिए इस प्रकार से, ये देखिए ये तो बात हो गई हाथ जमाने की, आपने देख लिए चारों उंगली जो है इस प्रकार आप जमा लीजिए। राइट हैंड की बात करें तो देखिए राइट हैंड में भी आपको वही काम करना है, एक फिर दूसरी फिर तीसरी फिर चौथी, मतलब सिंपल सी बात है एक दो तीन चार, कैसे एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, इस प्रकार से आपको ये काम करना है। ठीक है, इस प्रकार से अब बात आएगी किसकी, स्पेस की, तो आपको अंगूठे दिख रहे हैं। अब अंगूठे में लेफ्ट है राइट है, तो ज़्यादातर उपयोग करते हैं राइट का, मतलब ज़्यादातर क्या राइट का ही उपयोग करना, इस स्पीड आपकी अच्छी बनेगी। तो कैसे, देखिए जैसे ही हमने ऐसे प्रेस करे, ये देखिए स्पेस, ये देखिए इस पर, इस प्रकार हमने, ये देखिए इस प्रकार आपको कीबोर्ड पर विशेष ध्यान देना है। पहला दिन है तो कीबोर्ड पर विशेष ध्यान देना है आपको, बाकी दिन में तो कोई दिक्कत नहीं, थोड़ा थोड़ा मैं मैं बता दूंगा। इस प्रकार से आपको ये काम आपका करते रहना है। ये तो हो गया लेफ्ट की बात। अब देखो जैसे राइट की आप प्रेस करोगे, एक दो तीन चार फिर स्पेस, एक दो तीन चार फिर स्पेस, एक दो तीन चार फिर स्पेस। और कभी भी अपनी जो हथेली है, ये वाली जो हथेली दिख रही है, इसको फ्लैट सतह पे ना रखें, थोड़ा सा उठा कर रखिए। मतलब नीचे आप सतह पर रख देते हैं वो, उससे क्या होगी, स्पीड में दिक्कत आएगी। तो देखिए थोड़ा सा उठा कर रखिए, देखिए इस प्रकार, ये देखिए, ठीक है, इस प्रकार आप जो है ये आप typing करते रहिए। अच्छा, ये typing आपको कितनी देर करना है, जब तक कि आपके एम एस वर्ड के, एम एस वर्ड के कम से कम 50 पेज फिल ना हो जाए। 50 पेज मतलब वही 30 से 50 आप देख लीजिए, मतलब आपकी संतुष्टि हो जाए तब तक आपको फिल करना है। ये देखिए, ठीक है, इस प्रकार आपको ये चार ही प्रेस करना है, मतलब चार ही उंगली प्रेस करना है, ज़्यादा प्रेस नहीं करना है। तो देखिए स्क्रीन पर ध्यान दीजिए, अब थोड़ा सा स्क्रीन पर मैं दिखा देता हूँ, उंगली जमाने का बता दिया। आप देखिए इस प्रकार से, ये देखिए, ये देखिए चार चार के बाद आपको क्या करना है, स्पेस मारना है, और स्पेस भी राइट हैंड के अंगूठे से ही आप मारोगे, ठीक है। ये देखिए, और अगर आपसे कुछ चीज़ें गलत होती है तो बैक स्पेस की पे नहीं जाना है। बैक स्पेस की पे इसलिए नहीं जाना क्योंकि आपको आदत नहीं बनाना है बैक स्पेस की की। इस प्रकार आप थोड़ा थोड़ा स्लो चलिए और इस प्रकार आपका काम हो जाएगा। तो ये था यहाँ पे कीबोर्ड में हाथ जमाने का। और मैटर आपको क्या है दिखाई दे रहा है, ए एच डी एफ, और, और जो राइट हैंड है उसका आपको दिख रहा है। तो इसको आपको टाइप करना है, लगभग कितने पेज टाइप करना है, 30 से 50 पेज, जब तक कि आपकी संतुष्टि ना हो जाए। तो ये आप अच्छे से प्रैक्टिस करिए। हम मिलते हैं नेक्स्ट डे टू के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद। चलिए इस क्लास में हम बात करने वाले हैं English typing tutorial के डे टू की। डे वन की प्रैक्टिस हमने ऑलरेडी कर ली है। जैसे स्क्रीन पे आप देखिए, स्क्रीन पे मैंने आपको पिछले डे में, मतलब पिछली प्रैक्टिस में बताया था, इस प्रकार से आपको प्रैक्टिस करना है। और अब आप कीबोर्ड पर ध्यान दीजिए, कीबोर्ड पर जब ध्यान देंगे तो आपको मैंने हाथ जमाना बताया था ए एस डी एफ, मतलब हाथ आपको यहीं जमाना है, ठीक है। होम रो क्यों बोल रहे हैं हम, क्योंकि हमारा घर है वो, मतलब इस चार उंगलियों का ये घर है और आपको यहीं रहना है उंगली। अगर आप प्रेस करने के लिए, जैसे मैं दूसरी रो भी बताऊंगा, तो आपकी उंगली वापस आकर यहीं रुकेगी, मतलब आपकी आइडियल पोजीशन या रुकने की स्थिति क्या रहेगी, इसी मतलब पोजीशन में रहेगी जहां अभी मेरी उंगली देखने को मिल रही है। देखिए चार उंगली, वो कीबोर्ड में भी निशान देखने को मिल जाएगा। तो चलिए कीबोर्ड पर ध्यान देते हैं। आप वो पिछले डे में जो कराया था मैंने वो देख लीजिए, एक दो तीन चार स्पेस, एक दो तीन चार स्पेस। तो ये तो था डे फर्स्ट का। अब डे टू की प्रैक्टिस कैसे करनी है, डे टू की प्रैक्टिस में आपको ये जो दो की दिख रही, देखिए जी और एच दिख रही, जी और एच, जी और एच को इन्हीं दो उंगली, मतलब जो दो उंगली दिख रही है आपको सामने वाली, इन्हीं दो उंगली के साथ में आपको जी और एच को कवर करना। कैसे, ध्यान से देखिए कीबोर्ड में एक दो तीन चार, चार प्रेस करें और उसके बाद जी प्रेस करना, फिर एच प्रेस मतलब एफ प्रेस करना। तो यहाँ देखिए आपको कितनी की प्रेस करना पड़ रहा है, चार तो ये हो गई, पाँच और एक छः। इधर साइड भी देखिए आपको स्पेस मार देना, एक दो तीन चार और फिर एच को भी कवर करना है और फिर जे को भी कवर करना है, मतलब ऐसे करना है। देखिए फिर से एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है, एक दो तीन चार पाँच छः, इस प्रकार से आपको अपना काम एक दो तीन चार, आ, एक मिनट यहाँ पे फिर से देखिए, फिर से हम यहाँ देखिए एक दो तीन चार और ये पाँच और ये छः, ठीक है, एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है, ऐसे आपको काम करना है। एक दो तीन चार, ये पाँच हो गई और ये छः हो गई, एक दो तीन चार, ये पाँच और ये छः। तो ऐसे आपको काम करना, मतलब ये जो जो सामने वाली उंगली दिख रही है उससे आपको दो दो की प्रेस करना है। कौन कौन सी, एक तो जे भी प्रेस होगी, एफ भी प्रेस होगी इधर साइड, इधर इसके साथ जी और इसके साथ एच। तो ऐसे आपको काम करना है। तो यहाँ पे स्क्रीन पे ध्यान दीजिए, स्क्रीन पे आप ध्यान दीजिए, देखो एक दो तीन चार, इस प्रकार आपको टाइप करना है। छः छः कैरेक्टर आपके आ जाएंगे। और ये आपको typing कितना करना है, ये आपको typing करना है लगभग पचास पेज, ठीक है। फ़ॉन्ट आप थोड़ा सम्मानजनक रखिए, सम्मानजनक से मतलब लगभग पंद्रह से बीस के आसपास, ज़्यादा बड़े नहीं करना, नहीं तो पेज भरने के चक्कर में आप बोलोगे कि मैंने बोला था कि तीस पेज या पचास पेज, पचास पेज में स्पीड बनी नहीं, तो ऐसे में तो दिक्कत होगी। तो दिक्कत नहीं होना चाहिए, उसके लिए क्या करना है कि आपको जब तक संतुष्टि ना हो तब तक आप जो है इसमें typing करते रहे। पता चल रहा है आपने पचास पेज टाइप कर लिए, हो सकता है आपकी स्पीड हाँ उतनी नहीं आई जितनी आना था, तो इसमें दिक्कत होगी। तो इसलिए आपको क्या करना है, अपनी संतुष्टि को भी विशेष ध्यान देना है। तो यहाँ पे आपको करना क्या है कि मतलब जो आप टाइप कर रहे हो ये छः कैरेक्टर, इस उंगली से भी आप छः कैरेक्टर, इसको आपको कंप्लीट टाइप करते रहना है जब तक कि आपकी संतुष्टि ना हो, तभी आपको डे थ्री में आगे मूव करना है। तो चलिए ये चीज़ तो आपको क्लियर हो गई। अगर कोई डाउट आता है, हालांकि डाउट आएगा नहीं, आप जो है ये English typing है, अगर फिर भी अगर कोई डाउट आता है तो आप मुझे बता सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास डे थ्री के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद। चलिए यहाँ पे हम बात कर रहे हैं किसकी, English typing की। तो English typing सीखने का हमारा डे नंबर थ्री है, यानी कि डे नंबर टू तक ऑलरेडी हम सीख चुके हैं। तो आपको जो है कीबोर्ड पर ध्यान देना है, कीबोर्ड पर ध्यान दीजिए। देखिए डे नंबर वन में मैंने क्या बताया था, एक दो तीन चार, यानी कि जो होम रो है उसमें हमने लेफ्ट हैंड कैसे समा मतलब जमाना है और राइट हैंड को किस प्रकार जमाना है, इस प्रकार मैंने ये आपको बताया था डे नंबर फर्स्ट में। और कैसे प्रेस करना है, एक दो तीन चार फिर स्पेस, इधर से भी एक दो तीन चार फिर स्पेस। डे नंबर टू में मैंने बताया था आपको एक दो तीन चार फिर पाँच फिर छः, इस प्रकार स्पेस, फिर उसके बाद एक दो तीन चार ये पाँच और ये छः, ऐसे स्पेस। अब बात आती है किसकी, डे नंबर थ्री की। तो डे नंबर थ्री में कोई हाथ जमाने का ऐसा टेक्निक नहीं है, आपको होम रो कंप्लीट हो चुकी है दो दिन में। अब इससे रिलेटेड जो शब्द बनेंगे उनको यहाँ पे आपको प्रैक्टिस करना है। तो प्रैक्टिस कैसे करना है, तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, मैटर दिखाना पड़ेगा। तो चलिए स्क्रीन पर ध्यान दीजिए।
देखिए यहाँ पे आपको डे नंबर थ्री के अंतर्गत क्या दिख रहा है, स्क्रीन पे मैटर दिख रहा है, ठीक है। तो मैटर में आप देखिए आपको ए डबल डी कॉमा लगा, सेमी कॉलन लगा, फिर एस ए डी, फिर उसके बाद सेमी कॉलन लगा है। इस प्रकार आपके बहुत सारे शब्द दिख रहा है। तो आप ध्यान से देखिए, जो एक शब्द लिखा है, शब्द नहीं है हालांकि वो, परंतु प्रैक्टिस में वो आएगा। तो आपको करना क्या है, इसको आपको लगभग पाँच पेज टाइप करना है। किसको, ए डबल डी सेमी कॉलन को पाँच पेज टाइप करना है। फिर उसके बाद नेक्स्ट आपको एस ए डी सेमी कॉलन को पाँच पेज टाइप करना है, फिर एफ ए डी सेमी कॉलन को पाँच पेज टाइप करना है। ऐसे आपको एक एक करके सारे शब्द को पाँच पाँच पेज टाइप करना है। पर ध्यान से सुनिए, यहाँ पर आपको जब एक लाइन हो जाए हर एक शब्द की पाँच पाँच पेज, तो आपको क्या करना है, इस एक लाइन को तीन से चार पेज टाइप करना है। तीन से चार ही मतलब दो से ऊपर तो करना है। कब तक, जब तक कि आपके अंदर जो है फीलिंग गुड ना आ जाए कि भाई हाँ, मतलब हाथ हमारे सही चल रहा है, ठीक है। तो इसी प्रकार आपको हर एक लाइन को, मतलब पहले हर एक शब्द को क्या करना है, एक लाइन होने तक पाँच पाँच पेज, फिर पूरी एक लाइन को दो पेज से ऊपर, फिर उसके बाद इसी प्रकार सेकंड लाइन में आपको छलांग लगाना है, थर्ड में, फोर्थ में और फिफ्थ में। जब आपका इस प्रकार कंप्लीट हो जाए तो डे नंबर थ्री आपका जो प्रैक्टिस है वो सही मायने में यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगी, ठीक है। और जब ये कंप्लीट हो जाए तो अगला डे, मतलब फोर्थ नंबर के डे में आपको मूव करना है। वैसे मूव नहीं करना, मतलब अच्छे से प्रैक्टिस होगी तभी मूव करना है, अन्यथा आप अगले डे में मूव नहीं करोगे, ठीक है। चलिए, आप अच्छे से प्रैक्टिस करोगे, समझदार हो, ईमानदार हो, सारी चीज़ें, तो आप प्रैक्टिस करिए। और अगर कोई डाउट आता है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट डे नंबर फोर के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद। चलिए, यहाँ पे हम सीख रहे हैं क्या, English typing. और इंग्लिश टाइप typing सीखने का ही हमारा जो है डे नंबर फोर है, यानी कि डे नंबर थ्री तक ऑलरेडी हम प्रैक्टिस कर चुके हैं। I hope आपने भी अच्छे से प्रैक्टिस कर लिया होगा, और किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत आ रही होगी तो आप मुझे बता सकते हैं, ऐसी दिक्कत नहीं है, ठीक है, मैं उसका सॉल्यूशन आपको दे दूंगा। तो चलिए, हम यहाँ सीखने वाले क्या, डे नंबर फोर, और डे नंबर फोर में हम क्या सीखेंगे उसके लिए आपको ध्यान देना है कीबोर्ड पर, ठीक है। चलिए कीबोर्ड पर ध्यान दीजिए। कीबोर्ड पर मैंने आपको बताया था ये आपकी होम रो है, ए एस डी एफ वाली क्या है, होम रो, और हमने हाथ जमाए थे इस प्रकार, और इस प्रकार ये राइट हैंड के हाथ जमाए थे। तो जब हमारे हाथ इस प्रकार जम जाते हैं तो आपको करना क्या है, जब होम रो की प्रैक्टिस हो चुकी है हमारी, तो हमको क्या करना है, अपर रो में काम करना, मतलब जो ऊपर वाली रो है उस पर काम करना। तो हाथ तो जमाना वैसे ही है। अब आपको देखिए अपर वाली रो में आप जाओगे तो सीधे सीधे आपको एक एक की आ रही, देखिए ऊपर जाओगे तो एक एक की, मतलब क्यू डब्ल्यू ई आर इस प्रकार आ रही, और इधर साइड जाओगे तो पी से आपको हाथ जमाना, पी ओ आई यू, इस प्रकार चार उंगली आ रही। अब बचे बीच में दो, तो बीच वाले जो दो है उसको भी कैसे प्रेस करना है, जैसे हमने यहाँ पे टेक्निक अपनाए थे। कैसे, अब देखिए आपको क्यू डब्ल्यू ई आर और इससे आपको टी प्रेस करना, स्पेस, फिर उसके बाद इधर वाले हाथ को देखिए पी ओ आई यू और फिर उसके बाद इससे आपको बाय भी प्रेस करना है। तो देखो समझ में आया आपको, आ गया होगा समझ में। देखिए क्यू डब्ल्यू ई आर और इसी उंगली से, इस उंगली से आपको टी भी प्रेस करना। मतलब हुआ क्या, ये वाली जो उंगली है दो की को प्रेस कर रही। ऐसे ही देखिए आपको इधर वाला पी ओ आई उसके बाद यू और ये वाली उंगली से आपको बाय भी प्रेस करना है। तो समझ में क्या आया कि आपको ये वाली जो दो उंगली है, ये वाली राइट हैंड की, लेफ्ट हैंड की और राइट हैंड की, दोनों से दो दो की प्रेस होगी। तो दो दो की कौन कौन सी प्रेस होगी, हाथ तो यहीं जमाना है आपको, जाना है। देखिए इस प्रकार से आप जाओगे और ऐसे प्रेस करोगे, इधर भी जाओगे इस प्रकार ऐसे प्रेस करोगे, ठीक है। फिर इधर जाओगे इस प्रकार, ये देखिए इस प्रकार, और यहाँ भी जाओगे इस प्रकार ऐसे प्रेस करोगे। तो सिंपल सी बात है, आपको हाथ जमाना है वापस आके यहीं पे, मतलब जो होम रो है आपके हाथ कहाँ जमेंगे, वापस होम रो में ही जमेंगे। तो चलिए अभी स्क्रीन पर ध्यान दीजिए, स्क्रीन पर ध्यान देंगे तो स्क्रीन पर देखिए आपको इस प्रकार से देखिए ये इस प्रकार हाथ जमाना मैंने बता दिया आपको। देखिए इस प्रकार ये टाइप ऐसे करते रहना है। अच्छा, करना कितना है, तो आपको ये जो मैटर है इसको लगभग 30 से 50 पेज के अंतर्गत टाइप करना है। तो उससे क्या होगा, आपकी प्रैक्टिस फाइनल जो है हो जाएगी यहाँ पे। तो ऐसे आपको टाइप करते रहना है और अगर 30-40 पेज में भी अगर संतुष्टि ना हो तो और आप टाइप कर सकते हैं, ऐसी दिक्कत नहीं है, ठीक है। कभी किसी के हाथ थोड़ा जल्दी फास्ट चल जाते हैं, किसी के थोड़ा देर से चलते हैं, तो ऐसा आपको ज़्यादा लोड नहीं लेना है। आपको करना है आपके मन की संतुष्टि तक, यानी कि जब तक आपको फीलिंग गुड ना आए तभी तक आपको प्रैक्टिस करते रहना है। तो चलिए, किसी प्रकार का कोई डाउट होगा तो आप बता सकते हैं। हम मिलते हैं नेक्स्ट डे नंबर फाइव के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद। चलिए यहाँ पे हम सीख रहे हैं क्या, English typing. और English typing सीखने का हमारा जो है डे नंबर फाइव है, यानी कि डे नंबर फोर तक ऑलरेडी हम सीख चुके हैं, जिसमें हमने बात करे थे अपर रो की। तो चलिए कीबोर्ड पर ध्यान दीजिए, देखिए हमने होम रो की बात कर ली है, होम रो में हमने कंप्लीट जो है प्रैक्टिस करके उसके वर्ड की प्रैक्टिस भी कर ली है। उसके बाद हमने अपर रो के साथ में हाथ कैसे जमाते हैं वो भी बात कर ली। कैसे जमाते हैं एक बार फिर से देख लीजिए। तो देखिए आपको जो है जो चार उंगली आपकी होम रो में जमी रहेगी उसी से आपकी देखिए एक दो तीन चार इस प्रकार इस उंगली से दो की प्रेस करना है। ऐसे ही इस साइड से एक दो तीन चार और इससे आपको दो उंगली मतलब दो की प्रेस करना है। ये तो बात हो गई टाइप करने की। तो देखिए फिर से आपको मैं बता देता हूँ इस प्रकार ऐसे टाइप करना है, ठीक है। ये डे नंबर फोर में मैंने बताया था, आपने प्रैक्टिस कर लिए होंगे, ठीक है। अब प्रैक्टिस हो गई है अच्छे से, तो आपको करना क्या है मैं आपको दिखा देता हूँ जो मैटर है वो क्या टाइप करना है और कैसे टाइप करना है। तो चलिए स्क्रीन पर ध्यान दीजिए। स्क्रीन पर देखेंगे आप डे नंबर फाइव की जो प्रैक्टिस है उसका मैटर आपको यहाँ पे लिखा हुआ है। अब देखिए जो मैटर है उसकी आपको स्क्रीनशॉट ले लेना है, स्क्रीनशॉट ले लो या लिख लो, जैसी आपकी मर्जी, स्क्रीनशॉट ले लोगे ज़्यादा अच्छा रहेगा। और उसके बाद आपको typing करना है। तो typing जब करोगे तो आपको देखिए यहाँ पे एक शब्द दिख रहा है, फिर उसके बाद दूसरा दिख रहा है, हालांकि कोई मीनिंग नहीं है इन शब्दों की, परंतु फिर भी शब्द कहलाएंगे, ठीक है। तो यहाँ देखिए ये जो है कंप्लीट, इसको आपको करना है कितने, पाँच पेज टाइप करना है। ये जो दिख रहा है ये टू मतलब टी ओ और सेमी कॉलन, उसको पाँच पेज करना है। यू पी मतलब अप और सेमी कॉलन को पाँच पेज, ऐसे two T double O जो है सेमी कॉलन को क्या करना है, पाँच पेज, पाँच पाँच पेज करके आपको आना है लास्ट तक। जब ये पूरा पाँच पाँच पेज हो जाए हर एक शब्द, तो आपको एक लाइन को दो से तीन पेज टाइप करना है। तो ये हो जाएगी आपकी प्रैक्टिस एक लाइन की। उसी बाद उसके बाद आपको इसको आपको पाँच पेज टाइप करना है, टी को पाँच पेज टाइप करना है, ऐसे पाँच पाँच पेज करके इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद फिर से दो से तीन पेज इस लाइन को टाइप करना है। उसके बाद ऐसे करके आपको एक एक करके हर एक लाइन को कंप्लीट करना है, यानी कि हर एक शब्द टाइप करोगे पाँच पाँच पेज, फिर हर एक लाइन को आपको दो से तीन पेज टाइप करना है, तब जाके कहीं आप इस डे फाइव की प्रैक्टिस को अच्छे से कर पाएंगे। फिर कोई डाउट आता है तो आप क्या करोगे, मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। आप इसकी प्रैक्टिस कब तक करोगे, जब तक कि आपकी संतुष्टि ना हो जाए, ठीक है। तो आप प्रैक्टिस करिए अच्छे से, आप अच्छे से और जल्दी से आप typing सीख जाएंगे। तो चलिए मिलते हैं हम डे नंबर सिक्स, मतलब नेक्स्ट डे के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद। चलिए यहाँ पे हम सीख रहे हैं English typing, और English typing सीखने का हमारा डे नंबर सिक्स है, यानी कि फाइव तक हम ऑलरेडी सीख चुके हैं, आपने प्रैक्टिस भी कर ली होंगे। तो चलिए अब यहाँ पे ध्यान देते हैं हम किस पे, डे नंबर सिक्स पे। तो कीबोर्ड पर ध्यान दीजिए, कीबोर्ड पर देखिए हमको दिख रही होम रो, होम रो हमारी कंप्लीट हो गई, प्रैक्टिस भी हो गई। अपर रो को भी हमने प्रैक्टिस कर ली, यानी कि पहले उसकी प्रैक्टिस कर ली, उससे बनने वाले शब्द की भी प्रैक्टिस कर लिए। अब बात आती है बॉटम रो की। बॉटम रो में आपको देखने मिलेगा कम की देखने को मिलेगी। कम मतलब आप देखोगे ध्यान से तो आपको चार यहाँ पे देखने को मिल रहा है। देखिए यहाँ पे आपको जो है चार जो होम रो है वहाँ आपने प्रेस कर ली, यहाँ भी आपने चार में होम रो में प्रेस कर लिए। अब आप जब नीचे जाओगे तो देखिए कहाँ से टाइप करना है, जेड से, मतलब ये वाली उंगली जेड में आएगी, ये वाली आएगी काय में, नेक्स्ट एक्स में, ये आएगी सी में और ये आएगी आपकी वी में। तो कैसे टाइप करना है देखिए ध्यान से आपको करना है। पहले तो आपको उंगली ऐसे जमाना है, हथेलियों को थोड़ा सा ऊपर रखना है और आपको देखिए एक्स, ये देखिए जेड एक्स सी बी और ऐसे करके आपको क्या करना है, ऊपर उंगली में लाना है, ठीक है। उसके बाद आप देखिए एक दो तीन चार और यहाँ पे आपको बी भी प्रेस करना है, मतलब ये वाली जो उंगली है वो दो की प्रेस करेगी। कैसे, ध्यान से देखिए, यहाँ देखिए Z X C B space और यहाँ पे डॉट मतलब जो फुल स्टॉप है से कॉलन है, जो सॉरी यहाँ पे कॉमा है, एम है, उसके बाद एन है और फिर बी है। ऐसे आपको प्रेस करना है। कैसे, फिर से देखिए, ये देखिए इस प्रकार से ऐसे और ऊपर अपनी उंगली लिखा जाना है, एक दो तीन चार और ये बी के साथ में, मतलब आपको ये वाली जो उंगली है इससे दो की प्रेस करना है, बाकी सभी से आपको एक एक की प्रेस करना है, ठीक है। इस प्रकार से आप ध्यान से देख लीजिए, ठीक है। इस प्रकार देखिए, फिर आपको ऐसे उंगली आपको जमाना वही है, कहाँ पे, होम रो में, तब आपकी जो है सही मायने में मतलब जो है होम रो में आपकी आइडियल पोजीशन मानी जाएगी। तो अब आप स्क्रीन पर ध्यान दीजिए, डे नंबर सिक्स के अंतर्गत देखोगे तो आपको जो कंप्लीट मैंने आपको बताया हाथ जमाना, वो आपको टाइप करना है। कैसे, आपको इस प्रकार टाइप करना है। देखिए फिर से मैंने ये देखिए यहाँ से ये अभी करना कितना है, ये आपको लगभग 25 से 30 या 30 के ऊपर पेज पहुंचाना है। एक हिसाब से मतलब फ़ॉन्ट रहना चाहिए 15 से 20 के आसपास। तो 30-35 पेज के आसपास पहुंच जाओगे तो आपको फीलिंग गुड आ जाएगी, यानी कि आपकी typing जो है मतलब प्रैक्टिस हो जाएगी। अगर नहीं होती उतने में भी तो और आप ज़्यादा टाइप कर सकते हैं। तो चलिए आप प्रैक्टिस करिए अच्छे से, हम मिलते हैं डे नंबर सेवन के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद। चलिए हम सीख रहे हैं यहाँ पे English typing, और English typing सीखने का हमारा डे नंबर सेवन है, यानी कि डे नंबर सिक्स तक ऑलरेडी हम सीख चुके हैं और प्रैक्टिस कर चुके हैं। तो चलिए हम बात करते हैं यहाँ पे डे नंबर सेवन की। डे नंबर सेवन की बात करने से पहले मैं आपको कीबोर्ड पर ले जाता हूँ। कीबोर्ड पर ध्यान दीजिए, कीबोर्ड पर देखिए हमने होम रो में प्रैक्टिस कर लिए, अपर रो में प्रैक्टिस कर लिए, बॉटम रो में भी हमने प्रैक्टिस कर लिए। और हाथ कैसे जमाना है, आप हाथ जमाने की टेक्निक आपको पता चल गई होगी। इस प्रकार से आप जेड तक हाथ जमाएंगे। अब देखिए आपको क्या करना है, जब आप देखिए यहाँ पे मैं बताता हूँ आपको शिफ्ट की का उपयोग, और उसके बाद मैं बताऊंगा आपको प्रैक्टिस। तो शिफ्ट की का उपयोग कैसे करना है, तो आपके पास दोनों लेफ्ट हैंड राइट हैंड है, तो जब आप राइट हैंड से टाइप करो तो लेफ्ट हैंड से ये वाली उंगली से शिफ्ट की दबाना है, और जब आप लेफ्ट हैंड से टाइप करो तो ये वाली राइट हैंड की उंगली से शिफ्ट की दबाना है। क्योंकि आप ध्यान से देखो कीबोर्ड में इधर भी शिफ्ट की है और इधर भी शिफ्ट की, तो कैसे जमाना है, तो देखिए जैसे मान लो मैं इस की से मतलब इस हाथ से टाइप करने वाला हूँ इससे, तो आपको देखिए इस उंगली से शिफ्ट की दबा लेना है। ये देखिए इस प्रकार से मैंने शिफ्ट की दबा ऐसे स्पेस मारा, देखिए फिर से फिर से शिफ्ट की दबाए, ये देखिए स्पेस, ठीक है, इस प्रकार देखिए, ये देखिए, ठीक है। उसके बाद अब जब आप राइट हैंड मतलब लेफ्ट राइट हैंड से टाइप करोगे तो लेफ्ट हैंड की जो लास्ट वाली उंगली है, ध्यान से देखिए, इससे आपको शिफ्ट की दबाना है, तो आपको उंगली वैसे प्रेस करना है, ये देखिए इस प्रकार से, ये देखिए। तो सिंपल सी बात है, आप शिफ्ट की का उपयोग कैसे करना आप समझ गए होंगे। मतलब जब आप इस हाथ से टाइप करो तो इस हाथ से ले शिफ्ट की दबाना है, और इस हाथ से टाइप करो तो इस हाथ से शिफ्ट की दबाना है। तो ये तो बात हो गई शिफ्ट की दबाने की। और हमने पिछले डे यानी डे नंबर सिक्स में क्या सिखाया था मैंने आपको कि Z X C B space और इसके बाद देखिए डॉट कॉमा एम एन और बी, ये चीज़ें मैंने आपको सिखाया था। और वापस आके कहाँ रखना है, होम रो में। अब आप डे नंबर सेवन की जो प्रैक्टिस है वो मैं बता देता हूँ। डे नंबर सेवन की प्रैक्टिस कैसे करना है, शिफ्ट के साथ भी होगी और बगैर शिफ्ट की होगी, इसलिए मैंने शिफ्ट का उपयोग आपको बता दिया। तो आप स्क्रीन पर ध्यान दीजिए, देखिए स्क्रीन पर डे नंबर सेवन की प्रैक्टिस मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर आप ध्यान से देखिए, डे नंबर सेवन में आपको बहुत सारे शब्द देखने को मिल रहा है। तो देखिए टी कैपिटल बना तो शिफ्ट के साथ आपको बनाना है, एच कैपिटल बना है, you capital बना है, जहाँ जहाँ कैपिटल बने वो सब कैसे बने हैं शिफ्ट के साथ में, और शिफ्ट का प्रयोग कैसे करना है वो आपको मैंने बता दिया। तो यहाँ पर आपको करना क्या है, ये जो है स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका, और कैसे करना टाइप मैं बता देता हूँ। पहले दा लिखा, दा को आपको पाँच पेज टाइप करना है, टेलर को पाँच पेज टाइप करना है, डिड को, गो को, टू को, इस प्रकार सबको पाँच पाँच पेज टाइप करोगे और यहाँ तक आओगे। जब ये कंप्लीट हो जाए तो इसको आपको दो से तीन पेज टाइप करना है इस कंप्लीट लाइन को, ठीक है, सिर्फ एक एक अकेली लाइन को। उसके बाद नेक्स्ट लाइन में मूव करोगे, एक एक शब्द टाइप करोगे, फिर आपको क्या करना है, एक कंप्लीट लाइन को पाँच पेज टाइप करना, सॉरी दो से तीन पेज टाइप करना है। तो जब ये काम कंप्लीट हो जाए तो डे नंबर सेवन की आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी। तो यहाँ पे अगर कोई डाउट आता है शिफ्ट के साथ में या और कोई भी दिक्कत आती है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं डे नंबर एट के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद। चलिए हम सीख रहे हैं English typing और English typing सीखने का हमारा डे नंबर एट है और फाइनल भी है, यानी कि डे नंबर एट तक हम कंप्लीट रूप से आखिरी दिन बचा है जिसमें हम English typing सीखने वाले हैं और इस हिसाब से आपकी English typing सीखने का कंप्लीट यहाँ ट्यूटोरियल हो जाएगा। तो चलिए डे नंबर एट में क्या सीखने वाले हैं, आप कीबोर्ड पर ध्यान दीजिए। कीबोर्ड में आप देखोगे तो हमने होम रो कंप्लीट कर लिए, प्रैक्टिस कर लिए, अपर रो कंप्लीट कर लिए, उसकी भी प्रैक्टिस कर लिए, नीचे बॉटम रो को भी प्रैक्टिस कर लिए, मतलब सीख के उसकी प्रैक्टिस कर लिए, साथ में शिफ्ट की का उपयोग भी हमने देख लिए। अब हम बात करेंगे किसकी, सबसे ऊपर एक रो दिखती होगी, देखिए नंबर रो, यहाँ पे दिख रही है आपको नंबर रो। नंबर रो में काम कैसे करना है, तो आप देखिए यहाँ पे जैसे आप कीबोर्ड में हाथ रखते हो होम रो में इस प्रकार, तो आपकी जो हाथ है वो सीधे सीधे कहाँ जाने चाहिए, उंगली यहाँ पे चार की पे जाना चाहिए। कैसे जाना चाहिए, चार पे, मतलब हर एक के लिए एक की यहाँ पे आपको डिफाइन करना है, एक दो तीन चार, ठीक है। इस प्रकार आपको एक दो तीन चार वापस आना है। इधर साइड आप देखोगे जीरो से, इस प्रकार आपको चार, आप ध्यान से देखिए इधर चार इधर चार, तो आपकी बच्ची कितनी बीच में पाँच और छः, तो आपकी ये वाली जो दोनों उंगली है ये दो दो की प्रेस करेगी। कैसे, ध्यान से देखिए, आपको जब प्रेस करोगे देखिए इस प्रकार आप प्रेस करोगे और इस उंगली से फाइव भी प्रेस करोगे, वापस आके अपनी जगह में रखे स्पेस। फिर उसके बाद देखिए एक दो तीन चार और ये पाँच, ठीक है, इस प्रकार एक दो तीन चार ये पाँच, इस प्रकार एक दो तीन चार और ये पाँच, ऐसे आपको क्या करना है, नंबर रो पे काम करना है। ये देखिए, ठीक है, इस प्रकार आपको छः भी प्रेस करना है। यहाँ पे ध्यान से देखिए, ये देखिए इस प्रकार एक दो तीन चार और ये पाँच। अब स्क्रीन पर ध्यान दीजिए, आपको मैंने हाथ रखना तो बता दिया, स्क्रीन पर ध्यान देंगे आप तो स्क्रीन पर आपको देखने को मिलेगा जब आप टाइप करोगे तो कितना टाइप करना है, हर बार की तरह वही नियम कि आपको बीस से पच्चीस पेज तीस पेज जितना आपकी संतुष्टि हो वो आपको करते रहना है, ठीक है। ऐसे आपको typing करना है अच्छे से ध्यान से, ठीक है। आप जल्दी सीख जाएंगे, English typing है कोई दिक्कत नहीं। हिंदी टायपिंग सीखने में कोई डाउट होगा तो आप वो मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, हालांकि वही वीडियो देखने के बाद बता दोगे। चलिए ये तो हो गई हमारी यहाँ पे डे नंबर एट की। मैंने आपको क्या करना है प्रैक्टिस वो बता दिया, तीस से चालीस पेज ये टाइप कर लेना आप, ठीक है। और बाकी रो को भी अच्छे से ऐसे टाइप कर लोगे, बाकी जो हमारी बॉटम रो, होम रो और अपर रो थी इनको। और इस हिसाब से आपका English typing सीखने का ट्यूटोरियल है कंप्लीट हो जाता है। I hope सारी चीज़ें क्लियर हो गई होगी। अब आप अच्छे से अपनी प्रैक्टिस करिए, ज़्यादा से ज़्यादा डेली दो तीन घंटे आपको typing करना है, उससे आपकी प्रैक्टिस जो स्पीड है वो ज़्यादा से ज़्यादा इंप्रूव होगी, ठीक है। तो ऐसे करते रहिए। सभी को मेरी तरफ से बेस्ट ऑफ लक, अच्छे से सीखिए। मिलते हैं हम नेक्स्ट ट्यूटोरियल के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद।